यह जो रेसिपी है, खटी है, स्पाइसी है और तंडी दार है, यह तंडी से बनाएंगे इसको हम, वाँ, इसमें थोड़ी तो फूश हो होती है, इसको सिरफ पानी के अंदर भिगो के रखा हुआ है मैंने, क्योंकि जो चीज मैं बनाने वाला हूँ, वो है प्रॉंज, और प बेन निकाल लें, देखें इस तरह से, और फिर यह जो ब्रॉंज है, यह ले लिए, और अब यह ब्रॉंज को हमने मेरिनेट करना है, वह इसमें नमक, और उसके साथ-साथ चॉप्ट गार्लिक, नीवुका रस, यह चीजें, नमक, गार्लिक, और नीवुका रस, और अब इसे हम मिक्स कर लेते हैं, और इसमें डालेंगे थोड़ा साथ तेल, इसमें यह तेल, यह लिए लिए, तेल डाल दिया, और यह कर दिया, मिक्स, और इसके बाद, यह साथे स्टिक्स, पानी में भीगिवें, और यह प्राउन को, आप इधर टेल एंड से, इस तरह से, आप इसे लगा ले, यह इसलिए, ताकि यह प्राउन एकदम सीधे रहे हैं, और अब इसे हमने ग्रिल करना है, यह प्राउन, यह जो लकड़ी है, इसको गीला इसलिए किया था, ताकि यह जले नहीं, यह लीजे, अब क्या करना है, अब इसकी एक सॉस तयार करनी है, बहुत ही सिंपल सॉस, प्याज, यह बारीक कटा हुआ, और इसको एकदम बारीक, थोड़ी यह चिली, फ्रेश रेज चिली, यह देखिए, यह प्याज और लाल मिर्च, इस बोल के अंदर, प्रॉन्स का क्या हाल है, प्रॉन्स को पलट ले, जादा नहीं इसे पकाना, और अब यह देखिए अब, नीबू का रस, अच्छा, इसमें नमक, और इसके बाद थोड़ा सा सोया सॉस, यह जो फ्रॉन्स हैं, इस पे थोड़ा थोड़ा तेल, और अब यह परोसने के लिए तयार, थोड़ा सही यह मुझे चाहिए, लेटस लीव्स, और यह, इस ग्लास में, और अब, यह जो सॉस है, इसमें, और यह जो प्रॉन्स हैं, यह लीजे, और इसमें, वा, कुछ कहने के जुरुवत नहीं, नोट करें इसके इंग्रीडियन्स, और उसके बाद इसका एक भी जाएंगा। नमक, लसन, एक बड़ा चमज नीबू का रस, और एक बड़ा चमज तेल डालकर मिक्स कर लें, अब इन प्रॉन्स को साथे स्टिक पर या लगलगी तीनों पर लगा लें, और इने ग्रिल करें, बीच में थोड़ा तेल लगा लें, ड्रेसिंग के लिए, कटीवी प्यास, ताजी लाल मिर्चे, नमक, बचावानी बुगारस और सोया सॉस में ला लें, इसे सर्फ करने के लिए, कॉक्टेल ग्रास में श्रेट की हुए लेटर्स के पत्ते डालकर, उपर से तयार ड्रेसिंग डालें, और प्रॉन्स रखें, और इसे परोसें तुरन्थ